The three little pigs. बहुत पुरानी बात है। एक रामपुर नाम के गाँव में एक सुअर का परिवार रहता था, जिस परिवार में सोनी, टोनी और जॉनी नाम के बच्चे रहते थे और उनके साथ था उनके पापा सुअर, जो बहुत खुश थे। उन बच्चों में टोनी और जॉनी बहुत शरारती, आलसी और नासमझ थे और उन उनके बिल्कुल विपरीत उनकी बहन सोनी थी। फिर अचानक पापा ने बच्चों को बुलाया।
तुम बड़े हो गए हो, तुम्हें अपना घर खुद से बनाना आना चाहिए। तो तुम सब जंगल में जाकर अपना अपना घर बना लेना। लेकिन हमारे पास तो हमारा घर है तो हम क्यों जाए पापा? क्यों भाई?
हाँ भाई आप सही हो। हम जंगल में क्यों जाए पापा?
भला ऐसे क्यों बेटा?
कोई नहीं पापा, मैं मेरे भाइयों के साथ जंगल में जाऊँगी।
शाबाश बेटी। तो हाँ हम भी जाएँगे जंगल में, क्यों भाई?
हाँ।
कुछ समय बाद बच्चे जंगल में निकल पड़े, तीनों भाई बहन साथ साथ।
भाई हमारा घर बहुत अच्छा होगा, हम साथ में बनाएँगे।
हाँ ज़रूर।
और मैं भी क्या?
चुप, तू तो पापा की लाडली है ना, तू अपना घर खुद से बना लेना, हम दोनों भाई हमारा घर अलग बनाएँगे।
हाँ भाई आप सही हो।
हाँ, मैं अपना घर दूर बना लूँगी।
इस तरह तीनों भाई बहन जंगल में अपना अपना घर बनाने के लिए जगह ढूँढने लगे। जॉनी और टोनी से दूर सोनी ने घर के लिए जगह ढूंढ ली।
तो भाई अब क्या करें?
आप क्या भाई आप खाने का पीने का और ऐश करने का।
अकेली घबराई हुई सोनी सोचने लगी।
मैं किससे मेरा घर बनाऊँ? बारिश के दिन तो चल रहे हैं, बारिश कभी भी आ सकती है, तो चलो मैं लग जाती हूँ काम को।
टोनी और जॉनी भूल गए थे कि बारिश आने वाली है, लेकिन सोनी यह नहीं भूली थी कि बारिश कभी भी आएगी। अगले ही कुछ दिनों में तेज आंधी और तूफान के साथ बारिश आने लगी और जंगल के जानवर इधर उधर भागने लगे। यहाँ सोनी अपने घर में सुरक्षित थी। वहाँ दोनों भाई बारिश से घबरा रहे थे, डर रहे थे कि हम अब हम कैसे बचेंगे।
अब भाई हम इस मुसीबत से कैसे बचेंगे? हमने सोनी के पास जाना चाहिए।
लेकिन वो हमें अंदर लेगी क्या?
एक बार हम कोशिश तो करते हैं।
दोनों भाई डरे सहमे सोनी तक पहुँच जाते हैं।
सोनी, हमसे घर नहीं बन पाया, हमें अंदर ले लो।
हाँ सोनी, अंदर ले लो।
तुम दोनों बाहर क्यों भीग रहे हो? अंदर आ जाओ, चलो आ जाओ।
तुम बहुत अच्छी हो सोनी। हाँ सोनी।
हमें इस कहानी से सीख मिली कि संकट के समय में परिवार ही काम आता है।